हेलो फ्रेंज, मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है गर्मियों में अक्सर दही खटी हो जाती है जिसे हर कोई खाना पसंद नहीं करता है तो आज मैं इस खटी दही से आपको पनीर बनाना बताऊंगी जो कि पूरी तरह से निच्रल होगा तो आप वीडियो को फूल वाच करें बिल्कुल विस्टिक न करें नहीं तो आपको पूरी जनकारी नहीं मिल पाएगी जिसके कारण आपके पनीर जो है अच्छे नहीं बनेंगे तो चलिए बनाना सुरू करते हैं दही से पनीर बनाने के लिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा दही ली हूँ जो खटी हो चुकी है आप दही से पनीर दो तरीकों से बना सकते हैं सिफ दही से बना सकते हैं और दही और दू दोनों से बना सकते हैं अगर आप सिफ दही से बना रहे हैं तो आप दही को लो फिलेंप गैस पर गरम कर लें, इससे क्या होगा कि दही में से पानी अलग हो जाएगा, फिर इससे आप एक कपड़ी में छान लें, पर इससे मैं दूद और दही दोनों से बना रहे हूं, क्योंकि दही हमारी कम है, सिर्फ दही से जो हम पनीर बनाते हैं, वह थोड़े खटे बनते हैं, गैस पर हमने दूद गरम होने के लिए रख दिया है, यह आधा लिटर के करीब दूद है, अब हम दूद में उबाल आने देंगे, दूद में हमारा अच्छा सा उबाल आ चुका है, यह देख सकते हैं, अब हम गैस को बंद कर देंगे, अब हम दूद में डही को डालेंगे, गैस को हमने यहाँ पर बंद कर दिया है, अब इससे इस तरह से हलके हाथों से चलाएंगे, देख सकते हैं, अच्छी तरह से हमारा दूद जो है फट चुका है, अब यहीं पर हम एक गिलास नर्मल पानी डालेंगे, इससे क्या होगा कि हमारे पनी जो है टाइट नहीं होंगे, सॉफ्ट बनेंगे, जब आप दूद गरम करने के बाद आप गैस को बन कर दे, तभी आप दही डालेगा, अगर गैस ओन करकर दही डालेगा, तो क्या होगा आपके पनी जो है हाड बनेंगे, सॉफ्ट नहीं बनेंगे, यहाँ पर मैं एक बड़ा सा बर्तन ली हूँ, आप इस पर मैं कोटन का कपड़ा डालूंगी, आप इसमें हम पनीर को छान लेंगे, यहाँ पर हमने छेने को छान लिया है, आप इससे हम थुआ पानी से धो देंगे, इससे क्या होगा जो दही की खटास है, वो खतम हो जाएगी, आप हमार पनीर जो है खटे नहीं लगेंगे, अब हम छेने को पानी को अच्छी तरह से इस तरह से निच्ची ओड लेंगे, इससे हम घुमा घुमा कर इस तरह से इसका जितना भी एक्स्ट्रा पानी है उससे निकाल लेंगे, छेने के पानी है उसे आप फेके नहीं आप इसे सब्सें में ग्रैवी बनाने के लिए इस्ञाल कर सकते हैं अगर आप इसका यूज नहीं करना चाहते हैं तो इसे पुरी तरह से ठंडा हो जाने के बाद पेनपोधु में भी डिाल सकते हैं यहां पर हमने छेने के पानी को पुरा निचोड लिया है, अब इस पर एक हम भारी वजन रख देंगे, इससे हमारा पनीर जो है अच्छी तरह सेट हो जाएगा, जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाएगा, अब हम पनीर को चेक कर ले रहे हैं, इससे सेट होने में 20 से 30 मिनट का समय लगता है, देख सकते हैं, अमरा पनीर जो है बन कर त्यार हो चुका है, आप इससे में आपको कट करकर दिखा रहे हूँ, यह देख सकते हैं कितना सॉप्ट बना हुआ है, यहाँ पर हमने सभी पनीर के पिसेश को कट कर लिया है, इस तरह से आप भी दही से पनीर घर पर बना का त्यार कर सकते हैं, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सेर, कमेंट जरूर कीजेगा, मिलती हूँ नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए थांक्स पर वाचिंग,